नमस्कार दोस्तों, आज ये वीडियो बस इसलिए बना रहा हूँ कि अभी दशहरा चल रहा है और दशहरा जब भी कोई भी मैथोलॉजी है आ, उसको हम लोग पढ़ते हैं, समझते हैं, तो उससे एक यही चीज़ समझने मिलती है कि बुराई पे अच्छाई की जीत। सबका अगर एक लाइन में जिस्ट है तो यही है। तो हमें भी कुछ प्रण लेना चाहिए अपने जीवन को बदलने के लिए कि हमारे अंदर जो भी बुराई है, और मुझे एक लगता है कि एक हम सबके अंदर है, वो है डिसिप्लिन का नहीं होना। डिसिप्लिन क्या होता है कि अगर हम कोई भी जीवन में टारगेट बनाते हैं, कोई भी जीवन में एम बनाते हैं कि मुझे ये हासिल करना है, और दो दिन के बाद उसे भूल जाते हैं, विषय से हट जाते हैं, सब्जेक्ट से हट जाते हैं, और ये जो इंस्टाग्राम और यूट्यूब की जो दुनिया है इसमें खो जाते हैं। तो मुझे ये लगता है कि अगर हम थोड़ा डिसिप्लिन रखें अपने लाइफ में, एक बड़ी अच्छी लाइन है कि बस इन्हीं चीज़ों में, कि बस इन्हीं चीज़ों में रात भर उलझा लिया खुद को, कि बस इन्हीं चीज़ों में रात भर उलझा लिया खुद को, कुछ सोचा, कुछ याद किया और फिर समझा लिया खुद को। जब भी हम कोई ड्रीम बनाते हैं, और मैंने खुद महसूस किया है कि जब हम इंस्टाग्राम और यूट्यूब देखते हैं, दूसरे के जीवन को देखते हैं कि वो यहाँ घूम रहा है, वो कर रहा है, गाड़ी ले रहा है, तो बड़ा अंदर से लगता है कि काश मैं भी करूं, और फिर अगले रील पे स्विच हो जाते हैं और खुद को समझा लेते हैं कि नहीं यार छोड़ो, दुनिया यही है, जीवन यही है। लेकिन ये जीवन नहीं है, ये दुनिया नहीं है। और जहाँ तक मेरा मानना है कि सफलता का कोई एक मेजरमेंट का क्राइटेरिया नहीं है कि कौन सफल है कौन असफल है। अगर एसडीएम बनना सफल होता तो कई लोग को यही मोक्ष मिल जाता। मोक्ष का मतलब होता है सेटिस्फैक्शन। बस ये जानिए कि आप जब सेटिस्फाइड हैं वही मोक्ष है। अगर अंबानी बनना सफल होता तो वहां भी मोक्ष मिल जाता। तो जीवन में जो सफलता की परिभाषा है वो सबके लिए अलग है। सफलता जो मुझे समझ में आता है, सफलता उतनी है कि जब आपको सेटिस्फैक्शन अंदर से फील होना, वो सफ-, सफलता है। एक स्प्राइट का ऐड आता था बहुत पहले, उस ऐड में यही बताया था कि वो स्प्राइट पी रहा होता है और उसका एक मित्र बोलता है कि तुम ये क्यों पी रहे हो, कुछ काम करो। बोला काम करने से क्या होगा? बोला पैसे आएंगे। पैसे आने से क्या होगा? बोला अच्छा घर होगा। घर होने से क्या होगा? बोला आराम से रहोगे। बोला तो वो तो मैं ऐसे ही आराम से हूँ। तो मुझे ये फील होता है कि सफलता वही है जिसमें आपको सेटिस्फैक्शन मिले। और जीवन में अगर आपको ऐसा मौका मिलता है कि जिससे आपको सेटिस्फैक्शन मिले, वही काम आपको करने को मिले, तो बहुत खुशी होती है।
मैं अपने शुरुआती दौर में मुझे किताबों से बहुत एलर्जी थी। जब मैं स्कूल में था, जब मैं कॉलेज में था, मुझे किताबों से नफ़रत थी। मतलब ऐसा लगता था कि क्यों पढ़ना, क्यों किसी चीज़ को पढ़ना है, क्यों किसी चीज़ को समझना है, मैं नहीं पढ़ूँगा, मैं बिजनेस कर लूँगा। मतलब कई ख्याल आते थे अपने मन में कि क्रिकेटर बन जाऊँगा, ये कर लूँगा, वो कर लूँगा। क्योंकि किताब पढ़ते ही ना बेचैनी होती थी। दो तीन पेज पढ़ो, उसके बाद अंदर से लगता था जो रिपेल करता है, मैग्नेट रिपेल करता है, वैसे एक रिपेल, रिपेलिंग फोर्स काम करता था मेरे साथ। फिर जैसे तैसे करके इंजीनियरिंग कंप्लीट कर लिया, यहाँ जॉब किया, वहाँ जॉब किया, कई धक्के खाए और बहुत दिनों तक धक्के खाए। फिर एहसास हुआ कि नहीं यार, ये वो जीवन नहीं है जो हम लोग स्कूल कॉलेज और सोचते हैं। ये जीवन बिल्कुल अलग है, बिल्कुल ही मतलब नहीं होता है कि सोच से परे है कि इसमें ना कोई हॉलीडेज होता है, ना कोई रिलैक्स होता है, सिर्फ संडे का इंतज़ार रहता है। और जो संडे का इंतज़ार है वो बहुत बुरा इंतज़ार है संडे का, क्योंकि संडे जब आता है और जब गुजर जाता है तो समझ में नहीं आता है, फिर संडे का इंतज़ार हो जाता है। तो वो जीवन नहीं है कि आप संडे के इंतज़ार में पूरे छः दिन काट रहे हैं कि कब संडे आए और कब आराम करें और कब अपने जीवन को जिए, और संडे कब निकल जाएगा पता भी नहीं चलेगा। तो कुछ ऐसा करें कि जिसमें आपको सेटिस्फैक्शन फील हो। तो उतने दिनों में जब धक्के खा रहा था तो समझ में आया कि नहीं, कुछ ऐसा करना है, कुछ बड़ा अचीव करना है। तो बड़ा अचीव कैसे करेंगे? समझ में आया कि नहीं, वो जो उन किताबों से नफरत थी उन्हीं किताबों के थ्रू रास्ता है कि जिससे कुछ जीवन में बड़ा हासिल कर सकते हैं। फिर से किताब लेके आया, फिर से पढ़ाई किया और इस बार मज़ा आने लगा। मज़ा क्यों आने लगा? क्योंकि समझ में आया कि इन किताबों से ही जीवन बदल सकता है। हमें स्कूल में, कॉलेज में बताया नहीं जाता है कि इस किताबों का इंपॉर्टेंस क्या है। ये सबसे खराब बात है। मैं जो एकेडमिक्स है हमारा, मैं उससे इसीलिए थोड़ा सा ये हूँ क्योंकि हमें बचपन से किताबों से इंटरेस्ट नहीं लाया गया। हमें पढ़ाया इसलिए जाता है कि हम टेस्ट में नंबर ला सकें, लेकिन टेस्ट में नंबर क्यों लाना है वो नहीं बताया जाता। और जब दोबारा उतने दिन के स्ट्रगल के बाद किताबें हाथ में आई तो शुरू में तो वैसा ही लगा, लेकिन मुझे लगा कि नहीं यार, इसमें करना क्या है, इसको पढ़ के समझना है। कोई चैप्टर जब उठाते हैं, लक्ष्मीकांत जब उठाते हैं हम लोग, तो गवर्नमेंट के बारे में पढ़ के समझना है। और अगर मैं पढ़ के समझ रहा हूं तो मुझे एक तो नॉलेज भी लग रहा है, क्योंकि हम इतने दिन तक समाज में रहते हैं, कई चीज़ें हमें नहीं पता है। क्यों कोई चीज़ का दाम महंगा हो रहा है, क्यों मैगी जो दस रुपए की मिलती थी बारह रुपए की मिल रही है, क्यों पेट्रोल डीजल इतना क्रिटिसिज्म हो रहा है सरकार का, तब भी पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ाए जा रहे हैं, क्यों नहीं सरकार नोट छाप देती है। बहुत सारे लोग के मन में जिज्ञासा होगी कि सरकार ही को नोट छापना है तो क्यों नहीं करोड़ों अरबों नोट छाप दे रही, सबके पास पैसा होगा।
एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ, सबके पास पैसा, ये अगर आपके मन में जिज्ञासा है, मेरे मन में भी जिज्ञासा, जब मैं तैयारी में उतरा, जब मैंने इकोनॉमिक्स पढ़ा तो मुझे समझ में आया। अब समझिए कि पैसा सबके पास है। अब कुछ जो कंट्री हैं साउथ अफ्रीकन कंट्री जैसे जिम्बाब्वे, वहाँ आलू बिकता है दस हज़ार रुपये किलो, एक लाख रुपए किलो प्याज बिकता है वहाँ, इस तरह से रेट है वहाँ। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि वहाँ की सरकार ने यही काम किया, बचपना किया और नोट छाप दिए बहुत सारा। अब समाज में जो रिसोर्स है वो तो कम है। अब जैसे मैं बात करूँ आलू की, तो आलू मार्केट में आया है आज पाँच किलो, ठीक। अब खरीदने वाले आ गए आलू को सौ लोग। अब पहले ने बोला कि भाई आलू कैसे है, दस रुपये, तो सब के सब सौ रुपये लेके है कि मैं, मेरे पास भी दस रुपये, मुझे दो, मुझे दो। अब दुकानदार ने आलू का रेट महँगा कर दिया, बीस रुपये कर दिया। अब सौ में से पचास लोग छट गए कि मैं आलू नहीं ले पाऊंगा। फिर और महंगा किया तो आलू नहीं ले पाऊंगा, आलू नहीं ले पाऊंगा। लास्ट में जितना आलू लाया था उतने लोग बचेंगे, तब तक आलू का रेट जो हो जाएगा वो हो जाएगा हज़ार रुपये किलो। तो बात वही हो गई, नोट ज़्यादा छाप दीजिएगा तो चीज़ों के दाम बढ़ जाएंगे। जैसे सोना के साथ होता है, गोल्ड के साथ हो रहा है। गोल्ड सत्तर अस्सी हज़ार रुपये का दस ग्राम मिलता है। क्यों? क्योंकि गोल्ड मार्केट में कम है, खरीदने वाले ज़्यादा हैं, तो उसका दाम बढ़ रहा है। वही इकोनॉमिक्स होता है। तो इन चीज़ों को जब आप पढ़ेंगे, समझेंगे, इन्फ्लेशन क्या होता है, डिफ्लेशन क्या होता है, जीडीपी क्या होता है, आपको मज़ा आएगा। हम लोग कई बार बोलते हैं कि वहाँ का ये मशहूर है, वहाँ का ये अच्छा है, लेकिन नहीं जानते उसके पीछे लॉजिक क्या है। जब ज्योग्राफी पढ़ेंगे तो लॉजिक समझ में आएगा। तो दोबारा जब मैं सही बात बता रहा हूं कि जब मैं दोबारा उतरा तैयारी में, तब तक ठोकर खा के इंसान सीखता है। जो बड़ी अच्छी मतलब बात है कि किसी भी इंसान को सिखाना है तो आप कितना भी समझा दीजिए, मैं कितना भी इस वीडियो को बना लूँ, समझा लूँ, लोग नहीं समझेंगे। जब ठोकर खाएंगे, जो लोग जॉब करते होंगे उनको पता होगा कि ठोकर क्या होती है। वो ज़रूर बताइएगा कमेंट में कि हाँ या ना में बताइएगा कि आपको मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है। जब बेइज्जत होते हैं, जब जलील होते हैं, तब समझ में आता है, तब जो आपकी अंतरात्मा है तब जगती है। एक बड़ी अच्छी जावेद अख्तर की लाइन कहीं पढ़ी थी मैंने, उन्होंने कहा था कि आपको जब हम मछली को काटते हैं और मारते हैं, किसी को दुख नहीं होता, पार्टी करते हैं लोग, लेकिन वही जब शेर को मारते हैं, काटते हैं, तो लोग क्यों उसके लिए कर रहे हैं कि सेव the tiger और इसको नहीं मारो। कुत्ता ही अगर एक्सीडेंट हो जाता है लोग क्रिटिसाइज करते हैं, बिल्ली ही एक्सीडेंट हो जाता है लोग क्रिटिसाइज करते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास जुबान है। जब तक आप किसी चीज़ को बयान नहीं करेंगे तब तक लोग उसकी कदर नहीं करेंगे। आप अपने दर्द को फील नहीं करना बंद कर देंगे, आपके साथ जो बीत रही है उसको महसूस नहीं करेंगे, उसको अपने ऊपर चोट नहीं लगने देंगे, तब तक आप कभी सुधार के लिए नहीं बढ़ेंगे। जिस दौर से गुजर रहे हैं उस दर्द को सही है महसूस कीजिए और अपने आप से बोलिए कि मैं इससे निकलूंगा बाहर।
और जो मुझे समझ में आया, हो सकता है कई रास्ते हों, बिजनेस करके भी आप आदमी सेटिस्फाइड हो सकता है कुछ करके, लेकिन पढ़ाई का जो रास्ता है और सिलेक्शन होने के बाद, सिलेक्शन होने मतलब मुझे लगता है कि जब मैंने मेंस दिया तब तक मेरे पढ़ने की हैबिट बन चुकी थी। और उसके बाद मैंने कई किताबें, जब हम लोग मेंस की तैयारी कर रहे थे तो मुझे फील हुआ कि मुझे ये भी किताब पढ़ना चाहिए, वो भी किताब पढ़ना चाहिए, इसको भी जानना चाहिए, उसको भी जानना चाहिए। उसके बाद मैंने कई किताबें पढ़ी। मैं आपको कभी अपनी लाइब्रेरी की दिखाऊंगा, मतलब मेरे पास अभी मुझे लगता है कि 2000 से ऊपर किताबें हैं और लगभग किताबों को मैंने किसी को आधा किसी को पूरा पढ़ चुका हूँ। इसी पढ़ाई के दौरान किसी ने रिकमेंड किया, कहीं से सुना मैंने कि ओशो पढ़ना चाहिए, तो ओशो पढ़ना शुरू किया। और ओशो पढ़ने के बाद मुझे एक अलग ही एक इनलाइटमेंट समझ में आया कि वो इंसान रजनीश, उनका नाम हुआ, उन्होंने इतने इतने डीपली जाके चीज़ों को बताया है। आज फिर मेरे पास समय था, मैं आज ओशो पढ़ रहा था, कुछ किताबें मैं यहाँ लेके आया हूँ। देखिए मेरी मतलब ये एक है आपको नहीं राम बिन ठाव, ये बहुत अच्छी किताब है ओशो की। दूसरा है मन से मुक्ति मोक्ष है, तीसरा है अष्टावक्र महागीता, और चौथी किताब जो हमेशा मेरे पास रहती है मुक्ति की आकांक्षा। ये कुछ किताबें ऐसी है, मुक्ति की आकांक्षा तो मैंने कई बार पढ़ा है, और ये किताबें बहुत मतलब आ, क्या कहते हैं, आपके सोल जो आत्मा है उनको सेटिस्फाई करती हैं। तो मैं अभी नहीं कहूँगा किताबें पढ़ने, ये सब पढ़िए और धीरे-धीरे आपका इंटरेस्ट आना शुरू हो जाएगा किताबों में। और जब किताबों में इंटरेस्ट आएगा तो कई चीज़ें, मैं आज जो ये वीडियो बनाता हूँ या कुछ कहीं बोल पाता हूँ पब्लिक स्पीकिंग, मुझे लगता है इन किताबों की ही then है। इंस्टाग्राम और यूट्यूब से कुछ नहीं सीखने को मिला, सिर्फ वो आपके दिमाग को और स्लो करेंगे और बर्बाद करेंगे और ख़राब करेंगे। तो एक बार किताबों से मोहब्बत करके देखिए, कुछ पढ़िए। मैं अगले वीडियो में जो मेरी फेव मतलब क्या कहते हैं, दिल के जो करीब किताबें हैं, फेवरेट तो नहीं, दिल के करीब मैं उसको शब्द यूज करूंगा, किताबें दस किताबें मैं ज़रूर बताऊंगा जिन्होंने मेरी सोच को बदला है, मेरे जीवन को बदला है। और अभी भी मैं जो मेहनत करता हूँ, मैं, मैं मेरा जो रूटीन है वो बहुत अलग रूटीन है बाकियों से। मैं रात को दो बजे सोता हूँ, डेढ़ दो बजे से पहले नहीं सोता हूँ, और सुबह मैं आठ साढ़े आठ बजे उठता हूँ। और डेढ़ दो बजे तक मैं किताब कभी पढ़ रहा हूँ, कभी कुछ किताब लिख रहा हूँ, कभी आ, कुछ नोट्स बना रहा हूँ। ये चीज़ें जो मुझे मेरी सोच बदली, आ, वही कह सकते हैं, क्योंकि सोच ही बदलना कहेंगे, क्योंकि जिस जिस चीज़ से मुझे नफरत थी, जिसको मैं पाँच मिनट नहीं पढ़ पाता था, मजबूरी में पढ़ता था कि कैसे भी हो, और उससे वो अफेक्शन होना और वो अफेक्शन होने के बाद ये जीवन में सफलता मिलना, तो मैं यही करूँगा कि सब लोग एक बार किताब पढ़ना शुरू कीजिए, कोई भी किताब, और जो लोग तैयारी कर रहे हैं एन सी से शुरुआत कीजिए। मैंने एक वीडियो भी बनाया है उस पर, और देखिए कैसे किताबों के रास्ते ही से ही किस्मत बदलती है। मेरी बदली है और मैं कोशिश करूंगा कि आपकी भी बदलिए। चलिए, अगर कुछ और रिकमेंड करना हो जो अच्छी किताब है आपको पसंद है, ज़रूर मेरे इसमें कमेंट सेक्शन में आप रिकमेंड कीजिएगा कि जो आपकी पसंदीदा किताब है मैं पढ़ूंगा, अगर मैंने नहीं पढ़ा अभी तक। ऐसे बहुत कम ही किताबें बची हैं जो लोग रिकमेंड करते हैं और जो मैं नहीं जानता हूँ, जो मैंने नहीं पढ़ा है, तो उसको पढ़ने की कोशिश करूँगा। ठीक, ओके, धन्यवाद।